माइन्सक्ट 1952, Section 10, Secrecy of Information Obtained, प्राथ जानकारी की गोपनियता किसी खान के सम्मन्द में कोई Registered, Extracts, Records जिसमें Chief Inspector या कोई Un-Inspector या Section 8 के अधीन Authorized Special Officer या Section 9 के अधीन Authorized Officer ने किसी खान के निरिक्षन या सर्वे के अनुकरम में लिखा है तो ऐसे Record, Extracts और Registered, Secret रखे जाएंगे यानि किसी वैक्ति या Authority के सामने उनको Disclose नहीं किया जाएगा जब तक कि उस खान में या उसके बगल में किसी खान में योजित, किसी वैक्ति का स्वास्थ, सुरक्षा या कल्यान सुनस्चित करने के लिए Chief Inspector या Un-Inspector जोरूरी ना समझें लेकिन यदि कोई Court यानि नया याल है Section 12 के अधीन गठित कमिटी Section 24 के अनुसार गठित Court of Inquiry उपर का अधिकारी या उस पर्टिक्लर माइन का मैनेजर, एजिंट या फिर ओनर Workman's Compensation Act 1923 के अनुसार निउक्त Commissioner for Worksman Compensation Indian Bureau of Mines Controller Registered या Recognized Trade Union ऐसा अधिकारी या Authority या फिर कोई संस्था जिसे केंदर सरकार ने Specify किया है मैंसे कोई भी अगर ऐसा Information, ऐसा Record, ऐसा Extract, ऐसा Registered माँगे तो दे दी जाएगी अगर आपको अमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल, लाइक एंड शेयर यदि कोई क्वेरी या सजीशन हो तो कमेंट करें, you can also follow us on Facebook slash Mining Technical Till then, जय हिन, जय भारत